हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा छठी जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 47 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 23 December 2021। तो आज की वर्कशीट में भी हम रचना करना ही सीखेंगे, लेकिन आज हम लंब रेखाओं को कैसे, उनकी रचना कैसे की जाती है वो सीखेंगे। ठीक है, इससे पहले एक बार जान लेते हैं कि लंब रेखाएं होती क्या हैं। देखो यहाँ लिखा है, दो रेखाएं जो एक दूसरे को समकोण या नब्बे पर प्रतिच्छेद करती हैं लंब रेखाएं कहलाती हैं। वो दो रेखाएं जो एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हुई जाती है और 90 डिग्री का कोण बनाती हैं, जैसे कि ये बना रही हैं, तो इनको हम क्या बोलते हैं, लंब रेखाएं बोलते हैं। और इसके कई सारे उदाहरण होते हैं, जैसे आप अपना अक्षर एल देख सकते हो, वो एक लंब रेखा होती है, उस पर समकोण बन रहा होता है। आप अपना कागज देख सकते हो, पुस्तक बुक देख सकते हो, उसका कोना देख सकते हो, उस पर भी ऐसे ही बना होता है। ठीक है, आप अपनी बेडशीट मतलब कि जो चादर होती है घर में, जो हम चादर बिछाते हैं पलंग के ऊपर, उसको देखो, उसका जो कोना होता है उस पर भी यहाँ पर लंब रेखाएं बनी होती है और 90 डिग्री का कोण बना हुआ होता है। ठीक है, तो आज हम इसी की रचना करने वाले हैं। रचना हम दो तीन तरीके से सीखेंगे, एक रूलर और सेट स्क्वायर की हेल्प से सीखेंगे और एक रूलर और प्रकार की हेल्प से सीखेंगे। सबसे पहले रूलर और सेट स्क्वायर की हेल्प से देखते हैं कैसे करना है आपको। देखो, सबसे पहले आपको एक रेखा खींचनी है एल। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी, आप साथ साथ बनाते रहेंगे तो कोई भी डाउट नहीं रहेगा और वर्कशीट बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाएगी। तो आप अपना सामान निकाल लीजिए, सेट स्क्वायर, स्केल, प्रकार, पेंसिल सब निकाल लीजिए और साथ साथ बनाते रहिए। ठीक है, तो सबसे पहले आपको एक रेखा बनानी है एल, कितनी भी सेंटीमीटर की बना सकते हैं। ठीक है ना, इस रेखा पे आपको एक पॉइंट देना है पी। ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक ड्रॉ हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना सेट स्क्वायर लेना है। ये आपको maths की जो ज्योमेट्री बॉक्स एक अलग से आती है उसमें बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इस सेट स्क्वायर को पी के ऊपर ऐसे सीधा रख देना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या करनी है, एक रेखा ऐसे खींच लेनी है, बस ये आपकी बन गई। इस पे यहाँ पर ऐसे खींचोगे तो ये क्यू आ जाएगा, तो पी क्यू आपकी जो है वो लंब हो गई है किस पे, एल पे। तो ये रूलर और सेट स्क्वायर की हेल्प से हमने बना दिया। ठीक है, उसके बाद आप कह रहे हैं रूलर और प्रकार की हेल्प से कैसे बनाएंगे। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले फिर दोबारा एक रेखा खींचो एल और उस पर एक पॉइंट ले लो पी। ठीक है, अब आप अपना प्रकार लीजिए, उसमें पेंसिल को फिट कीजिए, प्रकार को थोड़ा सा खोल लीजिए, आपकी मर्जी, आप कितनी भी त्रिज्या का खोल सकते हैं, लेकिन एक बार खोलने के बाद ना उसको बंद मत कीजिएगा। ठीक है, आपने प्रकार खोल लिया, अब आप क्या करो, यहाँ पर एक चाप यहाँ लगा दो और एक चाप यहाँ लगा दो। पी पर प्रकार का बिंदु रखनी है, जो प्रकार का नुकीला पॉइंट है ना वो पी पे रखो और दोनों साइड एक एक चाप लगा दो। इसको नाम दे दो ए और बी। ठीक है, प्रकार मत बंद कीजिएगा। अब प्रकार का जो पॉइंट है वो यहाँ रखो और एक चाप नीचे लगाओ, और प्रकार का जो पॉइंट है वो यहाँ रखो और एक चाप यहाँ लगाओ बी पे रख के। एक बार ए पे रख के नीचे लगानी है, एक बार बी पे रख के नीचे लगानी है। सेम ऐसी एक बार ए पे रख के ऊपर लगानी है, एक बार बी पे रख के ऊपर लगानी है। लग गई चाप, बस। अब आप इसको क्या करो, इस पी पॉइंट से इसको ज्वाइन कर दो, ये आपकी बन गई लंब रेखा। और ये किसकी मदद से बनी, ये बनी आपकी रूलर और प्रकार की मदद से। बहुत आसान था, रेखा खींची, उस पर एक बिंदु ली पी, कितने भी त्रिज्या का अपना प्रकार खोला, दोनों साइड एक एक चाप लगा दी और उन चाप से एक एक चाप नीचे और एक एक चाप ऊपर लगा दी, बस जोड़ दिया। चार स्टेप में हमारी जो है लंब रेखाएं बन गई।
ठीक है। उसके बाद आपसे क्या कह रहा है, बनाना इसमें भी आपको रूलर और प्रकार की सहायता से ही है, लेकिन जो इसमें हम बिंदु लेंगे ना वो उस रेखा पे नहीं लेंगे, उसके बाहर कहीं लेंगे, ठीक है। तो करना क्या है, आपको एक रेखा खींचनी है पहले स्टेप में, ठीक है ना। उसके बाद आप जो बिंदु आप पी लोगे ना वो आप ऊपर लोगे। ऊपर वाले केस में हमने ये बिंदु पी इस रेखा के ऊपर ही ली थी, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। तो आप यहाँ पर पी बिंदु ले लो एक, ठीक है। अब फिर से अपना प्रकार खोलो, कितनी भी त्रिज्या का खोलो, लेकिन खोलना इस तरीके से कि आप पी पे उस प्रकार का पॉइंट रखो तो यहाँ पर आपका अर्धवृत्त बन जाए ऐसे। तो इस तरीके से प्रकार खोलना कि अर्धवृत्त बन जाए, ठीक है। यहाँ पर एक नाम ए दे दो, यहाँ पर एक नाम बी दे दो, बस प्रकार मत बंद कीजिएगा। अब ए पे रखो एक चाप नीचे लगाओ, बी पे रखो एक चाप नीचे लगाओ और इसको पी बिंदु से जोड़ दो। ये जो आपकी बनी, ये आपकी बन गई लंब रेखा। तो दोनों ही केस बहुत आसान है, फर्क इतना है, उस एक में हमने बिंदु जो है वो रेखा पे ही लिया, एक में रेखा के बाहर लिया, ठीक है। चलिए अब दो तीन क्वेश्चन है वो भी कर लेते हैं। यहाँ पर आपसे कह रहे हैं सेवन सेमी की एक रेखाखंड खींचिए, उस पर एक बिंदु आर लीजिए, रेखाखंड पे ही बिंदु लेनी है आर। रेखाखंड पर एक लंब एम एन खींचे जो बिंदु आर से गुजरे, और उसके बाद एक एम एन आपको क्या बनानी है, एक लंब रेखा बनानी है। तो कैसे बनाओगे, सबसे पहले आपको क्या करना है, सेवन सेंटीमीटर की आप रेखाखंड बना लो स्केल की मदद से, कुछ भी नाम दे दो, मैंने यहाँ ए बी दे दिया। इस पे एक बिंदु लेना है आर, कहीं पर भी ले सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अपना प्रकार खोलना है, कितनी भी त्रिज्या का खोलना है, आर पे रख लो प्रकार के पॉइंट को, एक चाप यहाँ लगा दो और एक चाप यहाँ लगा दो, ठीक है ना। इसको नाम दे दो एक्स और इसको नाम दे दो वाई, आप कुछ भी दे सकते हैं, प्रकार मत बंद कीजिएगा, ठीक है। अब एक्स पे रखो प्रकार का पॉइंट, एक नीचे चाप लगा दो, एक ऊपर चाप लगा दो। वाई पर रखो प्रकार का पॉइंट, एक ऊपर चाप लगा दो, एक नीचे चाप लगा दो। बस जो ये कटिंग पॉइंट्स आए ना, इससे आर को ज्वाइन कर दो, नीचे से भी और ऊपर से भी, बिल्कुल सीधी रेखा ही बनेगी। ये आपकी बन गई लंब रेखा, जिसका नाम है एम और एन। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप करना तो कोई गलती नहीं होगी। और जो रचना के पद हैं वो आप यहाँ से लिख सकते हैं, ये रे, ये है क्वेश्चन नंबर वन के, सिर्फ नाम चेंज करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखें, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टू में, दस सेमी की एक रेखाखंड खींचिए, इसके बाहर एक बिंदु लीजिए। अभी वो क्या कह रहा था, उसी पे लेनी थी बिंदु, अब उसके बाहर कहीं एक बिंदु लेनी है एस। बिंदु एस से रेखाखंड पर एक लंब एक्स वाई खींचिए, फिर आपको एक रेखाखंड लंब बनाना है। तो कैसे बनाओगे, सबसे पहले आप क्या करो, दस सेमी की अपनी क्या करो, एक रेखाखंड खींच लो स्केल की मदद से, ठीक है। इसको नाम दे दिया मैंने ए बी। इसके बाहर एक बिंदु एस लेनी है, मैंने यहाँ ले लिया एस बिंदु, ठीक है। याद रखना ये दस सेमी की है। अब आपको क्या करना था, एस पॉइंट से कंपास खोलो, अपना प्रकार खोलो, कितनी भी त्रिज्या का, इस तरीके से कि यहाँ पर एक अर्धवृत्त ऐसे बन जाए, ठीक है। इसको नाम दे दो एम और इसको नाम दे दो एन, आप कुछ भी दे सकते हो, ठीक है ना। प्रकार मत बंद कीजिएगा। अब एम पे रखो प्रकार के पॉइंट को, एक चाप यहाँ लगा दो, एन पे रखो प्रकार के पॉइंट को, एक चाप यहाँ लगा दो। बस जो ये कटिंग पॉइंट आया इसको एस वाले पॉइंट से ज्वाइन कर दो।
ये बन गई आपकी एक्स वाई रेखाखंड जो कि लंब है ए बी पर। क्लियर? चलिए नेक्स्ट करते हैं। रीना बाजार से अपने घर पहुंचने के लिए पहले सीधा पूर्व की ओर और फिर उत्तर की ओर गई। वह किस कोण से उत्तर की ओर मुड़ी और किस प्रकार की रेखाएं बनाई? देखो एक लड़की है रीना, वो बाजार से अपने घर जा रही है, तो पहले वो पूर्व की ओर गई, उसके बाद वो उत्तर की ओर चली गई। तो आपको ये बताना है कि उस पर किस तरीके का कोण बन रहा है और कौन सी रेखाएं हैं। तो अगर हम इसकी आकृति बनाना चाहें क्वेश्चन नंबर थ्री की, तो पहले वो पूर्व की ओर गई फिर वो उत्तर की ओर गई, तो कुछ ऐसी आकृति बन जाएगी। तो ये कौन सा कोण बना रही है? तो कोण तो ये समकोण बना रही है, ठीक है ना। और कौन सी रेखाएं हैं? अगर हम रेखाएं की बात करें तो ये आपके पास क्या है, लंब रेखाएं हैं। तो यही दो चीज़ बतानी थी, लंब रेखाएं बना रही है और 90 डिग्री का कोण बना रही है, ये आपका आंसर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे आ गए। चादर या कागज के रेखाखंडों से किस प्रकार की रेखाएं और कोण बनती हैं? ये तो हम अभी ऊपर भी करके आए हैं कि जो चादर के कोने होते हैं या फिर जो कागज के कोने होते हैं उस पर किस तरीके के कोण बनते हैं, 90 डिग्री के, और वो कौन सी रेखाएं बनाते हैं, लंब रेखाएं बनाते हैं, है ना। तो यही सेम आंसर आपका क्वेश्चन नंबर फोर का भी है, यही वाला। क्लियर? इसी के साथ आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट हो गई है। साथ साथ बनाइएगा, अगर उसके बाद भी कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट वर्कशीट हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.